नवी मुंबई पुलीस एनराई पुलीस टेशन रजिस्टर्ट एफ आई आर और एनराई पुलीस टेशन ने सुनी एक महिला की पुकार जी हाँ नमस्ते दोस्तों जी हाँ मैं हूँ जनता का दोस्त और आपका होस्त आशिश चौदी और मैं खड़ा हूँ इस वक्त नराई पुलीस टेशन में एक महिला की फर्याद जो लेके चत्रपती शिवाजी महाराथ सेना और कॉंशे सिटीजन फोरम और उनके साथ में उनके वकीली सलागार यहां पे पहुँचे और एक महिला की मॉलस्टिंग की जो कंप्लेंट है वो आपके सामने रखने की हम कोशिश कर रहे हैं अभी इसके बाद में आपको हम दिखाएंगे कि आकिर माजरा। अगर कोई भी महिला पर इसा अत्यचार होता है, यह सेना हमेशा उनके साथ है, मैंने अपना FRIR लांच किया है, उस अदमी के खिलाप, आप यह ऐसे अगर किसी महिला के ऊपर इसा अत्यचार होता है, तो आप यह सेना के पास अके आप उनसे हेल्प ले सकते हैं, तो इस मेटर में आपके वकील कोण है, मेरे वकील काम काम करते हैं, वहां की मैनेजमेंट है, इन्होंने जान बूच के वहाँ पर दोजार आटरा में एक बंदे को अपोइंट किया, मैंने टो इस बंदे को क्यों आप्पाइंट की है वो मैंज्मेंट को पता है लेकिन ए बंदे ने जैसे वह जॉइन वह तब से लेकर आज तक जुले 2020 तक अब आपके अपने प्रश्याद करने का पूशिश किया तो ऐसे मावल में उन्होंने चात्रवजी शिवाजी महाराज जो अपनी तंकटना है उनके पास एक कंप्लेंट दाया रखी उस कंप्लेंट का आदा पर उन्होंने हमसे मदद मांगी उस ददर पर हमने जोले महने से ल गाइडनस किया उस आदार पर उन्होंने उनके मैनेजमेंट को कंप्लेंट की कि आप जो वेंकट रागवन बोलके जो बंदा है उसके खिलाप आप कैजिशीर को आरवाई की जाए क्यूंकि कंपनी एक के साब से हर कंपनी में एक कमिटी होती है जिसका नहों होता है पॉश पॉश मींस प्रिवेंशन आप सेक्शियल अब्यूस कमिटी तो हमारी गुजारिश थी कि कंपनी ने जो उनकी कंप्लेंट है वो पॉश सामने रखी जाया लेकिन कंपनी ने ऐसा किये बगर खुद की एक पैनल खड़ी करके प्रस्नल पैनल खड़ी करके उस आदमी को प्र गुनेगार साबित किया जा रहा है जो की फिरियादी है और जो गुनेगार है उसको आज एक उच्छे दरजा की ट्रिटमेंट दी जा रही है सीवड इस्टेट लिमिटेड कंपनी में तो इसके लिए आज के दिन हमारी सेना के जो पदादिकारी है अध्यक्षा विजय चा जो भी उनको सपोर्ट कर रहे है जो डायरेक्टर रहो या कोई भी मेंबर रहो उनके खिलाब हमने आज इनके आज शिकायत दायर किये अभी इसके बाद में जो भी होगा वो कोट के दामने होगा और कोट डिसाइड करे कि जो जिनके खिलाब हमने कांपलेट दायर किये कि तो इसमें आपको क्या लगता है क्या एंटिसिपेटरी बेल हो सकती है एक्षुली जो सेक्षन उन्होंने लगा है आज पूजिस्टेशन ने फायर में 304 और 509 तो जो दो सेक्षन यह नॉन बेलेबल सेक्षन है एक्षुली एक महिला पर आत्याचर हो रहा है तो उसको जामी नहीं मिलना चाहिए ऐसा मुझे लगता है लेकिन जो कोट है ठीक है मैं आपके पास लोट के आता हूँ आप अध्यक्ष है चत्तुपती शिवाजी महाराज सेना से आपका क्या कहना है आप किस द्रिश्टी कोन से देख रहे हैं इसको जाई शिवराय आर्शला ताही शेला प्लेक्स मतला आनि तीते सगले मंजा आईफाई सोसाइटी आहे थी आनि एक महाराश्रन ताही आपली तिला यहा प्रकरता त्रास होतो ता आनि ना घाबरता ना डगमकता तैने आमचे गड़े तैन्ची कंप्लेंट दिली ती गयोन माजे मित्रा कॉंचे सिटिजम फोरम केकुमार सहेब तशेद आमचे आड संगटने चे काईदीशी सल्लागार महाराश्रा चे आड़ोकेट दोशी सहेब आनि आमचे सगे सहकारी मोहनतावरे सहेब संतोष वाक्तावरे आनि नदब भाई यानि आज आमी पॉलिस सेशन लगन सदर प्रकार सांगने ता प्रहत न तो तैने जालेले गटना ही पार गंबिर स्वरुपा चे अनि तातकाड ये फर है दाकल करें लवली में आज आपले निवच्या माध्यातून संगोई ची तो महाराश्रा मते आशा कुठे ही महिलानो रात्या चा रोत अशे या ताई दशी समोर आली आपले सग्रेंजा ता संतिम पढ़ाओ आप पर आता है आपको क्या आप किस तरह से इस केस को देख रहे हैं कि सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं यह पूरे नवी मुंबाइकर के लिए सर्म का विशह है कि हम स्मार्ट सिटी की बात करते हैं और एनराई सोसाइटी नवी मुंबाई का सबसे प्रेस्टीजियस सोसाइटी है जिसमें सारे वी आईपी ब्यूरो क्रेट्स इंडस्ट्री से रहते हैं पढ़े लिके लोग रहते हैं इंटिलेक्ट्ट से बिलोंग करते हैं वहां पे किसी वरकर के साथ इस तरह का अभी उस किया रहा है और लोग मुंबंद करके कि खिलाब पूरा जोर आवाज उठाना चाहिए कि इस तरह का नभी मुंबई में कम से कम यह दाग तो नहीं लगना चाहिए अगर हम स्मार्ट सिटी बोलते हैं दूसरी बात यह बैचारी बहुत दिनों से लड़ रही है अपने सोसाइटी में आवाज उठा रही है उस सोस स्प्रिमठ album का गाइड-लाइन से वामन कमी तेकि अगर महिला को न्याय पाना है तो अपने पर अधिवग्ता को लग सकती है जब वहिवार करनाया उनके सब्ध्याद कीया वाज के वी बात नहीं आप 한 और इस फोनें हैं और उनके साथ सामनने वहवार करना चाहिए ट्क्राइब,' गुम्राक कर दिया जाएं ताकि बांद में कॉंटेक्ट करें और उनका लेंदेन का कारिकरम बने यह एक भरस्टा चाहर है कि आपने सुप्रीम कोट का भी गाइडलाइन से जीरो टॉलरेंस होना चाहिए अगर वोमेंस के प्रति कोई भी अर्ट्याचार होता है और जीरो आवर में फाई आर लॉज होना चाहिए तो यह वhãसे दूसवक्त मेरे खिल से 8 बज्र करीब आँडवरो मैं जो जीरोग साहिए गिरोफतरी हो जाना चाहिए तो दो या तीन दिन गिराफ्तरी होने चाहिए दो में बने भी आपर शायरा है और उनका ब्रह को परम्ट करेक्ता लेने पर तुला हुआ है आप भी द्यानते हो कि जैल से जो जाइदी को छोड़ा जा रहा है ऐसे मौल में अरेस्ट करना उनके लिए पॉसिबल है या नहीं है ऐसे सुझव में कोई लेना घटना है कुछ कुछ ऐसी चीजें हैं जिसमें कोई लेना देना नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से जैसे अभी रिया चक्रवर्ति को गिरफ्तार किया गया और लोगों को गिरफ्तार किया गया और आने वाले समय में लोगों को गिरफ्तार करना है तो मेरे हिसाब स कुछ ऐसी धाराएं हैं जिससे रेप हुआ मडर हुआ इसमें कोविड का इनको प्रिवलेज नहीं मिलना चाहिए और समाज में इस तरह के लोगों को कभी हमारे नियाले से विंती होगी कि इस तरह के लोगों को कोई प्रिवलेज नहीं देना चाहिए और इनको कभी भी कोई भी अंड्यू प्रिवलेज नहीं मिलना चाहिए ना कोई छूट मिलनी चाहिए कानून में ताकि इनको ऐसे लोगों को कड़ी से कड़ी सबक दिया जा सकते हैं तो गिरिफतारी होनी चाहिए निश्चित जिहां तुरद गिरिफतार कीजिए